Hello everyone, this is Satish, teacher in KENDRIYA VIDYALAYA। तो दोस्तों आपका स्वागत है आपके channel exam practice with satish में। अ, आज की ये जो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है वो इसलिए क्योंकि इसके पहले जो मैंने वीडियो बनाया है वो ट्रांसफर, ट्रांसफ़र पॉलिसी के रिगार्डिंग था। तो रिसेंटली KENDRIYA VIDYALAYA संगठन ने ट्रांसफ़र पॉलिसी का नोटिफिकेशन एक जारी किया है जो कि 2023 में होने वाले सारे ट्रांसफ़र उसकी गाइडलाइन सारी जारी की हैं। तो इस वीडियो में हम कंपेयर करेंगे कि 2023 और 2021 जो इसके पहले ट्रांसफ़र पॉलिसी थी दोनों में कंपैरिजन क्या है, क्या-क्या बदलाव हुए हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं केवीएस एम्प्लॉयज़ के लिए। और तो वीडियो को अंत तक देखना नहीं भूलिएगा, काफ़ी कुछ नई चीज़ें इसमें इन्वॉल्व की गई हैं, इंक्लूड की गई हैं। तो दोस्तों अंत तक वीडियो देखना नहीं भूलिएगा। तो स्टार्ट में करता हूँ minimum stay at a station. तो 5 साल और 3 ईयर फॉर हार्ड, किसी भी नॉर्मल स्टेशन पे जो रहने का स्टे रखा गया है वो 5 साल रखा गया है। किसी हार्ड स्टेशन का जो टेन्योर है वो 3 साल रखा गया है, यानी इसके बाद आपके डिस्प्लेसमेंट के चांसेस बन जाते हैं। Maximum stay at a station, maximum आप 10 ईयर्स तक स्टेशन में स्टे कर सकते हैं, इसके बाद तो ट्रांसफ़र हो ही जाते हैं, ऐसा इसमें लिखा गया इस पॉलिसी में है। आगे अब ग्राउंड जो है, डिस्प्लेसमेंट ग्राउंड जो है, बता दूं कि डिस्प्लेसमेंट के लिए क्या-क्या कंडीशन हो सकती हैं, किस बेस पे कितने पॉइंट मिलते हैं। तो 30 जून तक का काउंट किया जाएगा और प्लस टू पॉइंट मिलेंगे हर साल के, एक साल होने पर आपको प्लस टू पॉइंट जो है मिलेंगे एक स्टेशन पर रहने के। ए पी ए आर जो है, अपार का मतलब एनुअल परफॉर्मेंस जो रिपोर्ट रहती है, हर साल 2 पॉइंट मिलते थे, लेकिन अब इसे ख़त्म कर दिया गया है। इसका मतलब ए पी आर का कोई भी इन्वॉल्वमेंट नहीं का, नहीं होगा आपके ट्रांसफ़र को लेकर, इसे क्या कर दिया गया है, रिमूव कर दिया गया है। अब सेम क्या रखा गया है, जो हार्ड स्टेशन में है 40 साल अंडर 40 के अंतर्गत चले जाते थे हार्ड स्टेशन, तो उसमें यस या नो का कॉलम रखा गया है। इसका मतलब आपको हार्ड स्टेशन कंप्लीट करना, टेन्योर कंप्लीट करना अनिवार्य रखा गया है पहले की तरह। ये पहले की तरह सेम है। सेम जहाँ पर लिखा है इसका मतलब वो उसमें पहले की तरह रखी गई है पॉलिसी, और जहाँ पर रिमूव्ड है या इंक्रीज्ड है वो चेंज किया गया है। जो फिजिकली डिसेबल्ड एम्प्लॉय है उन्हें माइनस ट्वेंटी पॉइंट किया गया है, माइनस सिक्सटी की जगह। माइनस का ये मतलब है कि माइनस ट्वेंटी, किसी के पास 20 से ज़्यादा पॉइंट हो गए तभी वो आपको डिस्प्लेस कर पाएगा किसी स्टेशन से। मेडिकल ग्राउंड के लिए 50 से घटा करके चौदह माइनस चौदह पॉइंट करे गए हैं। एल टी आर किसी के 3 साल जॉब के बचे हैं किसी स्टेशन पे हैं तो माइनस सिक्स पॉइंट है डिस्प्लेस करने के लिए, यानी इसके 6 से ज़्यादा होंगे तब वो डिस्प्लेस कर पाएगा। पहले माइनस फिफ्टी थे, इसका मतलब इसका थोड़ा वेटेज कम किया गया है।
एलटीआर में भी आपको ट्रांसफ़र दिया जा सकता है, इसका ये इसका मतलब हो गया। स्पाउस है, केवीएस में एम्प्लॉय है तो माइनस दस है, पहले माइनस पचास हुआ करता था, अब टेन से ज़्यादा पॉइंट में डिस्प्लेस कर देगा आपको। सेंट्रल गवर्नमेंट का एम्प्लॉय है, ऑटोनोमस बॉडी का है तो माइनस एट रहेंगे, माइनस सिक्स रहेंगे स्टेट गवर्नमेंट के हैं, सिंगल पेरेंट के हैं माइनस ट्वेल्व रहेंगे। वुमन एम्प्लॉय है इन सब के अलावा तो माइनस फोर रहेगा डिस्प्लेसमेंट काउंट। और अवार्ड विनिंग एम्प्लॉय है, कोई को किसी अवार्ड मिला है नेशनल, तो वो उसका वेटेज अब ख़त्म कर दिया गया है, पहले माइनस सिक्स से माइनस टू रहा करता था। तो मेन ये था आपका डिस्प्लेसमेंट का। अब बात करते हैं ग्राउंड फॉर ट्रांसफ़र काउंट्स। जो ट्रांसफ़र काउंट होंगे, जो पॉइंट्स मिलेंगे हर साल के, वो ए, किस तरह से वैलिड रहेंगे, अब ये देखते हैं। यदि आप एक्टिव स्टेशन पर रहते हैं एक साल तो वहाँ पर अभी न्यू में प्लस दो पॉइंट मिलेंगे, वो पहले भी मिलते थे तो सेम है बिल्कुल। और एपीआर के जहाँ आपको प्लस टू पॉइंट मिलते थे ट्रांसफ़र के लिए, वहाँ वो ख़त्म कर दिया गया है। जैसा कि ऊपर डिस्प्लेस पॉइंट में भी ख़त्म किया गया है, रिमूव किया गया है, तो एपीआर के नंबर भी ख़त्म किए गए हैं। आउटस्टैंडिंग पहले होने पर प्लस टू पॉइंट मिलते थे। फिजिकली डिसेबल्ड के लिए प्लस फोर्टी कर दिया गया है, प्लस सिक्सटी पॉइंट्स ज़्यादा मिलते थे, अभी क्या है फोर्टी पॉइंट्स का क्राइटेरिया रखा गया है। टेन्योर हार्ड स्टेशन के लिए पहले फिफ्टी फाइव मिलते थे पॉइंट, जो कि क्या किया गया है, इंक्रीज किया गया है, प्लस थर्टी पॉइंट से इंक्रीज कर दिया गया है। मेडिकल ग्राउंड जो है वो फिफ्टी पॉइंट था, अब थर्टी फाइव कर दिया गया है। जो एल टी आर था, जो तीन साल आपके जॉब के रह गए हैं, पहले उसे पचास साल में पचास पॉइंट मिलते थे कि पचास पॉइंट एक्स्ट्रा के साथ वो ट्रांसफ़र ले सकता है, अभी उसे सिर्फ ट्वेंटी फाइव कर दिया गया है। तो डिक्रीज है, इंक्रीज नहीं है, ये उसमें मिस्टेक हो गया होगा, तो डिक्रीज किया गया है। यहाँ पे प्लस ट्वेंटी कर दिया गया है, पचास से प्लस पंद्रह कर दिया गया है स्पाउस के लिए जो केवीएस में है, सेम स्टेशन में है। Spouse central government autonomous body, ये सब जो सेंट्रल गवर्नमेंट से रिलेटेड है, प्लस ट्वेल्व पॉइंट करा गया है, डिक्रीज कर दिया गया है पॉइंट्स पॉइंट्स को। स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉय को दस पॉइंट ही रखा गया है। वुमेन एम्प्लॉय है, किसी इन सब में नहीं है जॉब में, किसी और जॉब में है, तो प्लस आठ पॉइंट जो है रखे गए हैं। यदि मेंबर है किसी तरह का जो केवीएस में जेएससीएम होती है, जो अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन होते हैं, टीचर्स के जो रहते हैं और संगठन होते हैं, तो प्लस सिक्स पॉइंट करा गया है ट्वेंटी फाइव से डिक्रीज करके। और अवार्ड विनिंग जो एम्प्लॉय है उसे घटा दिया गया। तो काफ़ी चीज़ें इंक्रीज नहीं की गई हैं, माइनस ही करी गई हैं, डिक्रीज की गई हैं। तो ये चेंजेस थे इस ट्रांसफ़र पॉलिसी में। तो इन चीज़ों का ध्यान रखते हुए भी आप जो केवीएस के एम्प्लॉय हैं वो भरेंगे फॉर्म अप्लाई करने के लिए, और जो नए हैं जो केवीएस में आएंगे अभी एस्पिरेंट है, उन्हें भी इसके बारे में पता चल जाएगा कि ट्रांसफ़र किस तरह से होता है, कौन सी प्रोसेस अपनाई जाती है। तो जो ट्रांसफ़र काउंट होते हैं उसके बेस पर जो है ट्रांसफ़र होते हैं, जिसके ट्रांसफ़र काउंट या पॉइंट्स ज़्यादा होते हैं उसको प्रायोरिटी दी जाती है, और पॉइंट्स किस आधार पर दिए जाते हैं आपने अभी देख लिया होगा।
आई थिंक ये वीडियो काफ़ी शॉर्ट थी, लेकिन शॉर्ट इसलिए थी क्योंकि सिर्फ इसमें मैंने कंपैरिजन किया है जो transfer policy 2021 की है और ये जो 2023 की नई ट्रांसफ़र पॉलिसी है। जल्द ही एक से दो महीने में आप नई जो ये ट्रांसफ़र पॉलिसी जो है या ट्रांसफ़र पूरे आने की संभावना है हो जाएंगे दो से एक से दो तीन महीने में। इसका मतलब ये जुलाई या अगस्त तक पूरे ट्रांसफ़र कंप्लीट हो जाएंगे और इसी के बाद आप ज्वाइनिंग माने, रिजल्ट हो सकता है आ जाए केवीएस का, tgt, pgt का और prt के जब तक इंटरव्यू भी होने लगे, लेकिन जो आपकी ज्वाइनिंग होगी वो केवीएस के एम्प्लॉयज़ के ट्रांसफ़र के बाद ही होगी, तो पहले ट्रांसफ़र होंगे। यही इन्फॉर्मेशन मुझे देनी थी इस वीडियो के थ्रू। I think आपको वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, काफ़ी आपके काम में आएगा। Thank you so much for watching this video. मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। और आपसे मैं हर एक बार ही होप ही रखता हूँ कि यदि आपको लगता है कि आपके काम की वीडियोज़ या फिर मैं इन्फॉर्मेशन आपके लिए ढूंढ के लाता हूँ, तो हर बार आप वीडियोज़ को लाइक करिए, शेयर करिए और ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट दिखाइए हर एक वीडियोज़ पर। Thank you so much.